ॐ गं गणपतये नमः। जय माँ तारा। Parashar Jyotirvigyan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है। आज 2 अगस्त सन 2020 को बुध के कर्क राशि में गोचर करने पर मेष राशि के जातकों पर क्या प्रभाव होगा, इस विषय में वार्ता करते हैं। बुध 2 अगस्त सन 2020 प्रातः तीन बजकर तेईस मिनट पर कर्क राशि में गोचर कर जाएंगे तथा यहाँ 17 अगस्त सन 2020 प्रातः आठ बजकर सत्रह मिनट तक गोचर करेंगे। इस स्थिति में बुध पुनर्वसु, पुष्य तथा अश्लेषा नक्षत्र में भी गोचर करेंगे और इन तीनों ही नक्षत्रों के स्वामी गुरु, शनि तथा स्वयं बुध हैं। यहाँ 4 अगस्त सन 2020 में बुध शनि के नक्षत्र पुष्य में तथा 10 अगस्त सन 2020 में अपने स्वयं के नक्षत्र अश्लेषा नक्षत्र में गोचर करेंगे तथा 17 अगस्त तक इसी अवस्था में गोचर करेंगे। इस स्थिति के अनुसार बुध मेष राशि के जातकों के चतुर्थ स्थान पर गोचर करेंगे तथा यहाँ गोचर करते हुए बुध मेष राशि के जातकों को विशेष मानसिक शांति प्रदान करेंगे। कार्यों को करने की प्रबंधता में एक विशेष प्रकार की गुणवत्ता प्रदान करेंगे तथा इसके साथ-साथ सुख सौभाग्य के साधन तथा विश्राम की स्थितियों को अनुकूल बनाएंगे। विशेष तौर पर मानसिक शांति प्रदान करेंगे, टेंशन की निवृत्ति करेंगे तथा इसके साथ-साथ जो जो समस्याएं मेष राशि के जातकों को वर्तमान समय में प्रदर्शित हो रही हैं, उन समस्याओं के लिए एक नवीन मार्ग का उद्बोधन भी करेंगे। बुध के यहाँ अवस्थित होने पर मेष राशि के जातकों को एक रोग तथा शत्रु से लड़ने के नए आयाम की स्थिति प्राप्त होगी, अर्थात आपको विशेष सूचनाएं प्रदान होंगी। आपको इस विषय में ज्ञान अधिक प्राप्त होगा कि रोग और शत्रु से लड़ने के लिए आपको क्या करना चाहिए। अन्य व्यक्तियों के सुझाव भी आपको उत्तमता से प्रदान होंगे तथा कुशल सुझाव इस समय पर मेष राशि के जातकों को प्राप्त होंगे। यहाँ मेष राशि के जातक गुप्त साधनों से किस प्रकार लाभ प्राप्त किया जा सके, इस विषय पर भी विचार करेंगे तथा इस विषय में भी योजनाओं को परिपूर्ण करने के लिए अग्रसर होंगे, योजनाओं को बनाएंगे।
यात्रा में इन्वेस्टमेंट तथा यात्रा के प्रबंध की स्थितियां भी यहाँ मेष राशि के जातकों की बननी संभावित है। मेष राशि के जातकों को लाभ के अवसरों की स्थितियां अनुकूल प्रदर्शित होगी। आपके अनुरूप आपको लाभ प्राप्त हो पाएंगे। जिस स्थिति में आप लाभ को ग्रहण करने की अवस्था समझ रहे हैं, अर्थात आपने जिस अवस्था में लाभ का प्रबंध किया है उस अवस्था में आपको लाभ प्राप्त होगा, परंतु इसके साथ-साथ ही आपको व्यय भी करने होंगे और व्यय भी आपके उसी अनुरूप होंगे जिस अनुरूप आपने उनका प्रबंध कर रखा है। मेष राशि के जातकों की जितनी आय होगी समान रूप से प्रबंध के अनुसार उतना ही उनका व्यय भी होगा। मेष राशि के जातकों को यहाँ विशेष तौर पर पराक्रम की स्थितियां अनुकूल रहेंगी। साहस आपके अनुसार होगा, क्योंकि यहाँ बुध पराक्रम स्थान तथा षष्ठम स्थान दोनों के ही अधिपति हैं। इस अवस्था में बुध के बैठने से मेष राशि के जातकों के व्यय में अधिकता की संभावनाएं हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको अपनी योजनाओं को अपने अनुरूप करने में तथा पराक्रम तथा साहस की स्थितियों को सफलतम अग्रसर करने में आपको धन का व्यय अवश्य करना होगा। जो जातक बौद्धिक क्षमताओं से संबंधित क्षेत्र अथवा विद्यार्थी वर्ग के हैं, उन जातकों को भी इस समय पर सकारात्मक स्थितियां तो प्रदर्शित होंगी, परंतु कार्यों और विद्या अध्ययन में अड़चनों की संभावनाएं अधिक अग्रसर होती हैं। मेष राशि के ऐसे जातक जो नवीन नई जॉब के मार्ग में प्रशस्त हैं, अर्थात आप किसी नए कार्य नई जॉब पर जा रहे हैं, तो ऐसे मेष राशि के जातकों को अपने अग्रज अर्थात अपने अधिकारियों तथा साथ के कर्मचारियों व अपने ऑफिस के जितना भी समाज है उस सारे समाज के साथ में तालमेल बनाने में प्रथमतः कठिनाई तथा उसके पश्चात आपके विषय में आपके अनुसार और आपकी स्थितियों के अनुसार आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। आवश्यक यह है कि मेष राशि के जातक इस काल में गुटबाजी का कारण ना बने, वह एक पक्ष तथा दूसरे विपक्ष के चक्कर में ना पड़े। यहाँ मेष राशि के जातकों को अपने आप को सामान्य बनाए रखने की आवश्यकता है। मूल बिंदु मुख्य बिंदु की ओर विचार करें तो मेष राशि के जातकों का यह समय बुध के गोचर के दृष्टिकोण से सामान्य तथा नए आयाम को प्रदर्शित करने वाला है और यही आपको एक नवीन ऊर्जा का, उत्साह का मार्ग प्रशस्त करेगा तथा आपको नवीन ऊर्जा प्रदान करेगा। शुभम भवतु। भगवान गणपति तथा माँ तारा आपका कल्याण करें।